यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ जिसके तहत सभी विपक्षी पार्टियां एक चुट होकर RSS, BJP और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हराना चाहती हैं कॉंग्रेस पार्टी और दूसरे विपक्षी दल इसके लिए कोशिश कर रही हैं इस दुरान राहूल गांधी को महागट बंदन के केंदर में रखना नहीं भूले राहूल ने मौजूदा मोदी सरकार को अमीरू की सरकार बताया साथी जीस्टी को लेकर भी जबरदस्त हमला बोला सुनिए क्या कहा राहूल गांधी ने जो महागटबंदन है ये एक देश में सेंटिमेंट है ये पूरा कपूरा विपक्ष जो है ये प्रधानमंत्री बीजेपी और आरेसेस के खिलाफ खड़ा हो रहा है और ये सेंटिमेंट सिरफ राजनेतिक लोगों ने नहीं है ये जनता में है और ये सवाल जनता के अंदर भ पी हिंदुस्तान के कॉंस्टिटूशन पर हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन पर आक्रमन कर रहे हैं इसको रोकने की ज़रूरत है और इस एक्स्प्रेशन को इस आवाज को कॉंग्रेस पार्टी जोडने का काम कर रही है और बाकी पार्टी अभी इसमें लगी हुई है मे इशू जो सबसे अमीर लोग हैं हिंदुस्तान के उनके लिए सरकार काम कर रही है लाखों करोड रुपे उनका करजा माफ किया है छोटा सा सवाल है मनमोहन सिंग जी के समय पेट्रोल के दाम 140 डॉलर प्रति बैरल हुआ करते थे आज शायद 70 डॉलर प्रति बैरल है तो पेट जो आम जनता है बंबाई के जो जनता है हर रोज उनके पेट्रोल के दाम बढ़ते हैं डीजल के दाम बढ़ते हैं तो यह जो पैसा है जो बन रहा है यह कहां जा रहा है यह हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों के जेब में जा रहा है गरीब जनता के जेब से पैसा निकल इंडस्टी है नूटबंदी की गबबर सिंग टैक्स लागू किया तो पूरा देश दुखी है जो कमजोर है जो चोटा दुकांदार है छोटा बिजनस्मेन है वो दुखी है और उसके लिए हम लड़ रहे हैं तो राहुल गानी को आपने सुना जहानों ने कम समय में लेकिन अपने पूरे विस्तार से केंटर की मोर्दी सरकार पर हम ला बोला लेकिन इस सब के बीच सवाल ये खड़ा होता है कि महागटबंदन भानुमती का कुनबा तो नहीं साबित होगा ठीक उसी कहावत की तरहा कि कहीं की इट कहीं का रोड़ा भानुमती ने कुनबा जोड़ा क्योंकि अभी तक इस संभावित गटबंदन का कोई प्रभावी नेता नहीं दिखाई पड़ रहा है तो वहें कुछ विपक्षी दल तीसरे मोचे की बात कर रही है महागटबंदन की संभावित पार्टियों के लिए प्रधान मंत्री के नाम पर सहमती बनना भी एक बड़ी दिखकत है मजबूरी केंद्रिये पार्टी ना होने से गटबंदन की सरकार दिशाहीन साबित हो रही है क्योंकि मजबूत केंद्रिये नित्रित्व की कमी के चलते नाकाम हुई थी केंद्रिय नेत्रत्व था मनमोहन सिंग सरकार जरूर चला पाए लेकिन सरकार प्रभष्ट चार के इतने आरोप लगे कि खुद सरकार के मुख्या मनमोहन सिंग को कहना पड़ा कि गठबंदन की सरकार है और मजबूरी है इस बार जो कोशिश की जा रही है वो नायाब इस तर करने की जो मुहिम की जा रही है हाला कि देखना होगा कि इसमें उमीदवार के तौर पर एक उमीदवार के तौर पर किसका नाम आगे किया जाता है क्योंकि अभी तक कोई भी ऐसा नाम निकल कर सामने नहीं आ रहा है जो कि इस महागठबंदन का नेता होगा इसी को लेकर इस वक्त स्टूडियो में मौझूद हैं सबसे पहले उनका परिक्ष्य आप से करा देते हैं बीजेपी से हमारे साथ नीलम जी मौझूद हैं बीजेपी का पक्ष रखेंगी साथी कॉंगरस प्रवक्ता बालमुकुंद शर्मा जी हमारे साथ मौझूद हैं इनालोक कि और से स्टूडियो में हैं साथी राशनतिक विश्टेशक अने रारे जी हमार साथ स्टूडियो में मौजूद है बहुत स्वागत है आप सभी महमानों का सबसे पहले बालमुकुंद शर्मा जी आपके पास आते हुए बीजेपी कहते हैं भानुमति का कुर्बा जोड़ा जा रहा ह परजातंत्री विवस्था में वैकलपिक विवस्था है बहुत प्रिस्थितियां हैं परदेश की अलग प्रिस्थितियां है राष्टिय सद्र पर अलग हैं अगर कोई मिलके चुनाव लड़ना चाता है तो मिलने जैसा तो प्यार प्रेम से बंदूतों से बात करके आगे अगर चलो आपकी वैसे बीच में बोल पड़े आपकी बात को बड़ी करता हूं आप कब ने इंडरे आपने गठबंदने से सरकार ना चलाई हो एक मिनिट पूरी करने देवी बात हो या आपने दूसरों की सरकार ना चलवाई हो चाहिए केंदर में अर्याना में आज तक िसनामै का चलेiplा दोतरी हो आपने अज पस्कार ना चलवाई कि आपने दोसरी लोगा असे मरतन हैं तो यह आपने कैसे मुझे भी नहाची और आपको नहीं कहना जी कुछ और तकर यह पे आपको पर आपका रृन की बानुमतिय आ आप ये बता दिए करपा करके एंडी तो यूपी ए से ज्यादा इदल है तो आप पन्जाब में कॉलिवरेशन इसके बाद परिष्थितिया बदली है देश की बारती दंदा पार्टि ने भी कॉलिवरेशन में सरकार चलाई है यूपी ए कॉंगरेश के टाइम वी चली है वो व्यवस्था मुख्या आज क्या देश के देश के सामने एक समस्या गंबीर जो यह संपरदाइक दल है ना इनको किनारे करके लोगों में इनको उजागर करना गे जो संपरदाइक सक्तिया है देश का जो बटवारा करे है धरम के नाम पर जात के नाम पर और बहुत सी इस तरीके के बटवारा करे है लिखी पड़ी सब को रोकना है तो उसके लिए माहागडबंदन का नेता कौन होगा इसका नाम भी बता दीजे फिर राउल जी हम लाजिमी बात है जो देखिए आज भी सबसे बड़े दल के रूप में कॉंग्रेस पार्टी है चलिए आप करे राहूल गांति होंगे जोगिराम जी आप भ प्रिजिनल पार्टी के अपना मेत होता है और उसको द्रातल का पता होता है कि इसकी क्या जूड़त है वह पर आपने पार्टी देखियोगी वहां पर सभी पनप रहे हैं जब यह लाजर पार्टी आ जाते हैं बीजेपी एक हमारा एक ही मुद्दा है नोन बीजेपी नोन क कॉंग्रस का देख लिए सब लोगों ने जी कॉंग्रस को नकारने के बाद बीजेपी के बारे में सोचा था कि ठीक चलेंगे लेकिन इनको बहु मत क्या मिला कि इनको एहंकार आ गया ऐसी हर्याना में फस्ट टाइम ये बीजेपी की गवर्मिंट आई है जी इसके बाद इ लेजिदेगены फस्टेश हमारे नेता बहन मायावती जी हैं और जिसका नाम आहीं एकवर रख देते हैं ताउध देवी लाग जी ने जिसका नाम रख दिया तो प्रैमनिस्टर बना जी ये इतियास और अब भी एतियास बनेगा कि बहन मायावती जी देश की प्राइमनिस्टर होंगी अगर कॉंग्रेस के साथ जाएंगे तो नहीं साथ देंगे आप नहीं का इसे पहले प्राइमनिस्टर का कोई को प्राइमनिस्टर ना, ये अपनी पार्टी का सकते हैं कंग्राश बीजेपी अपनी कर सकती हैं, लेकिन गटबंदन का कोई नहीं कर सकता गटबंदन में जिसकी मिजॉर्टी होगी उसका प्राइमनिस्टरä बनेगा ये कए खिए कहे हमारा प्राइमनिस्टर Church होगा, तो इनके साथ गटबंदन कोन कर रहा है किसने कायन के साथ गटबंदन यह खुद बुला रहे हैं कोई जाने रहा है इनके पास सबसे बड़ी स्टेट है यूपी यूपी में देखियो क्लिर कर दिया है अखलेज जी ने मायवती जी ने के चार-पांस सिट्टें ही हम कॉंग् सब साथ में रही है मेरे खाल से कांग्रेश के मैं साथ जयाते हैं क्या कमच पे वो फो मच नहीं यह उसको मनच नहीं है अगर अगर इनलो साथ नहीं देते हैं कि नॉन बीजेपी नॉन कॉमरेश जिन्टा है अगर ऐसी ही स्टेती रहती है तो फिर क्या लगता है आपको कि महागडबंदन जो है जिसकी एक अभी धूरी बनाई जा रही है वो पाएगा उसका बहुत बड़ा पार्टिसपेशन जो है वो किसी अधर स्टेत में नहीं है अर्याना को छोड़ दे तो और अर्याना बहुत बड़ी स्टेट में है अर्याना में डस ही लोकसब आते हैं जो इस तरह के दल बनते हैं वो राश्टिय driven पर बनते हैं और प्रदान मंत्री जो हैं उसमें लगवक 46-46 पार्टी हैं जो है वो गटपंदन में हैं और फिप्टी नाइटिन फिप्टी-3 में इतियास कि अगर बात करें तो पहला जो गटपंदन होता है वो अंधर परदेश में होता है और पिछली कंटीनियू जो गवर बहुत बड़ी पार्टी है आज है वो भी गठबंदन में आ गई है गठबंदन की सुरवात इराश्टी इस तर पर बीजेपी ने की है और एक तीसरा गुरूप इन से हमेशा रहता है जब से 77 से यह जो है जो है जेपी की मुमेंट चली थी उसके बाद में एक अग्रिकल्ट दो हजार नो का चुनाओ तो बिलकुल यूपिय और एंडिये के बीच हुआ है और उसमें बहुत जादा जग है जो है दूसरी उनको नहीं बची थी और इसी तरह 2014 की बात थी अब फिर से इस सवाल करें ना कि एक मंच पर क्यों गए वो भूमिका इतिनी बड़ी नहीं है लेकिन तीसरे मोर्चे का नेतरतों कौन करेगा यह बहुत बड़ी समस्या है एक बिहार कि अगर राजनीती की बात करें राजनीती में एक मंच पर आने का क्या संदेश जोह जाता है देखि रिलेशन्स होते है पॉलिटिकल परसंस के वो उस रिलेशन्स से जा सकते है लेकिन हरियाना के संद्रम में अगर हम बात करें तो हाव इट पॉसिबल के इनलो और जो है इसमें कॉंग्रेस इखटे हो जाएंगे ऐसी पॉसिबल्टी बिलकुल भी नहीं है दूसरी एक बात म है MP जाते हैं वहां से तो कोई भी बड़ा नेत्र तो है ऐसा नजर नहीं आता जो नरेंदर मोधी को चुनोती देश के या वो राहूल गांदी को अपना नेत्र तो सौप सके के हमारा जो लीडर है वो राहूल गांदी जी होंगे इन प्रिष्थितियों में जो तिकोणा गड़बंदन आज तक सरकार नहीं बना पाया बना तो पाया चला नहीं पाया कंप्लेट निलम झी ऑगर कॉंग्रिस की और से गटबंदन को एगजूट करने की विपख्ष को एगजूट करने की कोशिश की जा रही है मा गड़बंदन बनाय जा रहा है तो भर बीजेपी बानुमती का कुनबा कह दिये बीज़ पी ने वाद जब की खुद ही शुरुआत की इसकी देखिए गटबंदन में और भानुमती के कुनबे में बहुत पर्क होता है गटबंदन में जो पार्टी सिकटी साती हैं कि एक common ideology होती है कही न कहीं वह एक दूसरे के नजदीक होते हैं उनमें डिफरेंसे नहीं होते हैं तो किसी न किसी common minimum agenda program के ताहित वो लोग एक पर प्लीज़ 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 तो कुछ रिजन्स होते हैं जिसके वह सब लोग ही कट्थे हाते हैं यहाँ कट्थे हाने का क्या reason है पिछले चार सालों में को कोई मुद्दा ने मिला कुछ नहीं तालिक अब elections पास आ रहे हैं तो सब की यह सब का असी तो आजन्टीटी कट्रे में है आपके से अपने से अट्टीटी चौट करें आएं शलल आप में किसी के बात बीच में ने बोला अपसे जवाब लेलूंगी जवाब लेवा जी जवाब ले लूंगे जिशु लिए मैंने आपके बीच मैंने बोला था ठीक है और जैसे इनका कनाटक के टाइम यह फर्स टाइम इकटे हुए थे गल्माईया भी ती गाल से गाल मिलाके वोटोग्राफ भी किच्वाए थे और अभी इनोंने का कि यह तो सिर्फ एक निमंत्रहन था कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं मुलायम से ग्यादम है अभी जब घर खाली कर आजा था सरकारी मंगला तो उन्होंने कहा था कि ना मैं बहुत बुड़ा हो गया हूँ बीमार हूँ मुझे सिर्फ दो साल के लिए और यह मकान देदें वह भी प्रदान मंत्री बने का सपना देखते हैं उदर से जो ममताव नर्जी है वो भी अपने ख्याल बनाये रखी है और जो उडिसा से जो थे वो तो उनके यहां पे गये ही नहीं थे तो यह सब लिला के कोशिश है इन तो एसे में कैसे संभाव होगा एक ही सोच पर सब्सक्राइब नाम पर तेको नीलम जी तो कुछ भी कहीं वह इनका विश्ते पर जबाब देंगा इससे पहले अनिल जी ने जो राजनिती को इसले कहें काफी अच्छी बात कहीं और थोड़ा एक बीच में उनने जोड़ दि संभा जी पर आपने 40-50 साल से ही कटी कर रखे नियुका एक बात करें आप जोड़ा जोगी राम जी पी इंडीया ने स्लोगतल के पड़ा आप कहां को राजन की बात कर रहेँ आप दोड़ों की आपस में नी बंतिया आप कहां को इलेशन की बात करते हैं ऐस अपने सवाल किया मेरे को आपने शमय मांग गया है या तो मेरी बात पूरी या दस बीच मिंटीन को दे दो या अपनी बात कर लें संव करें आप करें अपने अधसी बात हैं कि ऑँने बात प्रवक्त्त को निस देश में हैं श्राइस के बात कर वकरति ब्रोख वार्तिता बारदी ने भी और कॉंग्रेस ने भी गठ बंदन की जो सरकार की सरुवात करी वह भारतिय जन्ता पार्टी ने की उनीश सुस्तितर के बाद जो जेपी मोवमेंट चलिया अब किसान अंदोलन हुआ एक तरह से हो और जो किसान निता थे चे वह बादल साब हो चोटा ला परिवार हो चंदर मैं बढ़ाता है एक विचारद आराइस देश में है जो बलके इनको जोड़के देऊंगा मैं एक तो यह जो सांपरताइक ताकते हैं और एक आर्थिक ताकते भी होगी अब सुनो तो ओन रिकॉर्ड बढ़ा आप यह आर्थिक ताकते भी होगी देश के पंदरा लोगों को हंनों ना करजा माफ करके देश की इसकी तासरी फ्राइक चाल जाएघ विच सब्सक्सथ दी मैं बात पूरी को करने आप आजवार ने कोई डाट नियुकों का जो वार्टे जनदा पारटी ने कोई नहीं देरें कोई फ़हां नहीं हुआ डो पन्सकुला में 10 क्रोड गी ज़िए अब यह भुण आपको समय दिया सर आप जवाब नहीं देरें लेकिन पूछा तीसरी बार फिर पूछ रही है कि अलग अलग विचार धारा है अगर पार्टी जो आपके साथ जुड रही है कैसे एक ट्राक पर लेकर आएंगे कैसे राहूल गांधी को प्रणान मंतरी बर्मा पाएंगे राहूल जी का कॉंगरेस का एकमत है जो लोग सामपरदाइक सक्तियों के खिलाप है वो हमारे गठ बंदन में आएंगे उनका स्वागत है उनका हम तहे दिल से सुकर गोजार भी रहेंगे स्वागत भी करेंगे जो लोग फिरकार प्रस्त इन ताक्तों के पक्समेरते हैं या इनके साथ कहीं रहे हैं उनकी हमें जुरूद नहीं है हम क्यों दरम निर्पेक स्थाखते हैं जो इंदोस्तान को आगे बढ़ास्पी हैं जो हमारा साथ देंगे वो कॉंग्रेस के साथ रहेंगे हम सामपरदाइक सक्तियों के खिलाब दिन राट जूट करके इनका विरोध इनके डाट नहीं है नहीं आगे हैं जो इनके बात बता है है ना इनके बात बता है ना इसकी बात बतारी है जो वेक्ति दो लाइन बिना मुवाइल के नहीं बोल सकता, जिसके अपनी कॉंग्रेस में को इनेच नहीं है, पूरी जनता जो इनकी कॉंग्रेस की है, वो 14 सालों से उमीद करें कि वो मैचोर होंगे, आज तक भी इस तरह की बाते करतें, देश मेराना उन्हें पसंद नहीं, जे श्युटिय थिने मनाणी है, ऐसे वेक्ति मो गुजरात सुनाओं में जोर में यह दिखिए, आपको और तक लिएरोड़ में नेचरिrices है, आपको लिए प graphics यह सबसे ज्यादा प्रेशान कोना है किसान और मर्दूर सबसे ज्यादा प्रेशान है हमारी मैसेम्य योश राएं उने के बले के लिए और मतरी से भी आपने जूट वो लेगे आप लोग वह वोलते हैं अपर पर नोगे संदोर को यह विचार दारा है वो कोई विचार दारा मुझे नजर नहीं नहीं आती हिनकी विचार दारा एक आइडियोजी की बात जो अभी हो रही थी कोई ideology नहीं है इनकी ideology है सत्ता प्राप्ति की यह जो भी सत्ता में होता उसके खिलाब ऐसे गठबंदन बनते रहते हैं ऐसे लोग इखटे होते हैं एक ही ideology है हमने सत्ता कैसे प्राप्त करनी है यही final ideology है गठबंदन की सुरुवात कहा से होती है भारत की जो politics अभी तक की रही ह है अब इंतिका जी वो धरम पर पंथ पर जाती पर महजब वरग और ख्षित्र पराधारी तरही है वो इसी तरह की राजनीती को जनम देती है जब तक हम development की politics यहां पर नहीं लिख वहेंगे एक जब आवदे सरकार नहीं लिख वहेंगे आप जब जनता के बीच में जाते ह मेंटा की है आक टारी की वावना है बड़का के पुलराइजेस्चन की बात हो ती है और जहां development की सिधाए ओगा करेंगे करना कुछ नहीं है ऐसा कोई पूरी तरह से चुनाव वह था उस वक्त गड़बंदन की सरकार आपकी बनी क्या रहा रष्ट अचार की सरकार नाम दिया गया उसको आप यह बताया वंति गाजी जूट बोलने में लोग माहिर हैं एक भी केस में कोर्ट का फैसला आज रहा रहा आप मुझे चैनल कर सकते हैं अब एक पूटने केस कर सकते हैं पूर्फ रधान मंत्री मनमोहन सिंग को उस वक्त ये खुद कहना पड़ा था कि गठबंदन की सरकार है इसलिए मजबूरी है क्या मजबूरी है कोई मजबूरी है कि एक बाद है किस तरह से घोटाले ही सामदे आ रहे हैं इन्होंने सवर इतना वाज़ा इन्होंने सवर मता रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में केसों का डिसीजन लगाता रहा रहा है इसमें से तीन और चार चार केस जोना फाइनल हो चुके हैं से अधिन के सब्सक्राइब करते हैं और खाल्या आज के सरकार ने उसके खिलाफ कोई रीट प्रें लिए के सारे चास फिल नियुक्त है जो उसका फाइनल आया था अभी सारे के सारे पड़े हुए है। जो उसका फाइनल और आज हम चर्चा कर रही है कि विपक्ष की और से संपूर विपक्ष को एक जुट करने की जो कोशिच कांग्रिस के और से की जा रही है ये कहां तक सफल हो पाए की कि इसके नेत्रित में चुनाव लड़ा जाएगा और कौन जो है इस पूरे महागटबंदन से प्रधानमंतरी निकल कर सामने आएगा क्योंकि जो इतिहास जो कहता है वो यही है कि एक दो बार को अगर हम छोड़ दें तो जो गटबंदन की सरकार बनी है वो फेल ही साबित हुई है इसी पर हम चर्चा कर रहे हैं हम ऐसा तमाम महमान जो है वो स्टूडियो में मौजूद है अनिल्दारे जी आपके पास आते हुई कि क्या इस महा गटबंदन में आपको कोई ऐसा नेता नजर आता है जिसके उपर सहमती सबकी बन जाए क्योंकि राहुल गांदी खुद को कहे चुके अगर जीते तो वो प्रधानमंतरी बनेगी मायावती जो है वो खुद को प्रधानमंतरी के तौर पर प्रजेक्ट करती है अब अन्तिका जी देख दो बाते हैं आप मिक्स कर रहे हैं एक तो रहूल गांदी जी एक कॉंग्रेस बिलकुल अलग बात है और जिस गटबंदन की बात हो रही है वो बिलकुल ही अलग बात है वो इन्विटेशन मिलते रहते हैं, वो उन्होंने सुविकार नहीं किया, एक फोटो अगर एक मुख्यमंत्री जी के सपत गरने समारों में एक फोटो खिज लिया गया है, या उनका अच्छा प्यार उन्होंने अंडरस्टेंडिंग दिखिये, इसका मतलब यह नहीं है कि बी बीएसपी ने कहा हो कि हम यूपीय का पार्ट बनना चाहते हैं, या इन्होंने कहा हो कि हम उसका पार्ट बनाना चाहते हैं, दोनों तरफ से ऐसी कोई बाचीद नहीं है, अला कि जो बीएसपी का वोट बेंक रहता है, वो लगबग 5% के आस पास का, आल और इंडिया रहता इनकी, वो इनका एक सांसद भी रहे हैं, मुनकुमार नागरा जी, लेकिन राश्टिय सतर की जो बाचाप कर रहे हैं, राश्टिय सतर पर हो सकता है, मैं इसे इंकार नहीं करता हूँ, राजनीती में संभावना ही रहती हैं हर तरह की, लेकिन आज की जो वो है पॉलिटिक् मैं तो आज पढ़ रहा था, उनके जो योगा के कुछ स्टैप से उनके उपर भी उनने स्टेटमेंट आई है, जो गैर जुरूरी भी है, पर दानमंतिरी जी का भी इस तरह का गैर जुरूरी होता है, चलो वो प्रमोट कर रहे हैं योगा को, आप उस तरह पोजिटिव ले जाए, फ़ले ही कोशिश की गई, कहा गया कि महागडबंदन एक जुट हो रहा है, इस मंच पर आप इसको फोटो सेशन कह सकते हैं, इसमें कोई भी जो है नेता, इसमें एक भी लाइन जो आप सामने देख रहे हैं, क्या वामपंति दल राहूल गांदी को अपना नेता मान हो, तो सारा मामला है, वो मलाई के लिए, सत्ता के लिए, सत्ता में आने के लिए गटबंदन बनते हैं, और समय और परिश्थी देखकर बनते हैं, कोई कि आई डिफित कर नहीं बनते हैं, अगर आई डिफित अगर आईडिवय कॐथे जमु के साथ पीड गिल्मेर है, आदमी भी आ सकते हैं अलग अलग चुनाव लड़ने की उसी तरह उस प्रिष्टिती में चुड़ाव लड़ना संभब नहीं हो पाएगा संभव तो है अगर बीजेपी बहुत जादा मजबूत रही तो इनका मजबूरी हो जाएगी वहां चुनाव लड़ना इसी तरह जो कोई भी एक नेतरत हो अगर हम इंद्रा गांदी जी की बात करें पेच्छेतर में उन्होंने एमेरजेंसी लगा दी थी उसके बाद कोई वि तो नेता हों के पास कोई जबाब नहीं था एक उन्होंने पास कोई जबाभ नहीं था रटीजेंक के बाद में और बरेष्टा चार का आरौब लगता है कैक की रुपोर्ट आती है उसमें एक लाग चैस्टीहजार क्रोड़ से जज्यादा का नुकसान दिखा जाता तो चो तो यह जो सरकारे बन रही है या आज की जो पॉलिटिक्स हो रही है वो चरित्र हनिन्त की पॉलिटिक्स हो रही है आप नेता का चरित्र हनिन्त कर रहे हैं यह काफी गंबीर मामला है 2019-2020 तक इसके नतीजह आने शुरू है यहां पर वाकई में आइडियोलजी जो है अनिल जी से कुछ मैं कहना चाहूंगा आर्टी आई कौन लेकिया या मैं वरभली वान अनिल जी आप सक्षा लेकिया दूसरा इन्होंने मोधी जी के वारे में का वे कॉंगरेस ने उनके योगा के उप्रलांस मैं आप यह बताइए उन्होंने का दूरू तर्ट से होते हैं कुछ परदान मंछा हने को धिस्no को कमार स्वामी को अपने साथ लिएगे ने इनको क्मार स्वामी है जाता है वीज जिए पडाएं मैं दॉनील जी से बात करहे हूं सबस्के ज़ादा परश्ति करना क्या थैसलइंग को अगर चैलिंज करना क्या उनको कुमार सौमी ही मिले अगर चैलिंज की बात करनी हो तो चैलेंजcke ऑगा ता यहा किया जाता वह बेरोजगारी कहा था आठीक से एस्य कोई और किर्केट के अफ़े रहे रहे हैं तो अब आपका जवाब देता हूं मैं बदाता हूं देश की जो राजनितिक परेदरश्य है उसमें मोटा-मोटा पीछले 30 साल से जो डवलेमेंट होई है उसमें डेवलेमेंट ही बात तो लीडर्स की हो रही थी है राजनितिक डव यूपीए और थर्ड परेंट ये अभी देश का जो मिजाज है राजनितिक तोर पर है वो सामने आता है यूपीए जो आलाइंस थे हमारे जो थे ये जो फोटो आप दिखा रहे हैं इसमें आमारे करीबन-करीबन सभी यूपीए लाइंस के साथ ही जो हनो वह उसमें से कौ आरशी समढ़ थे था बीस्पी का नहीं था पता ओँ विसी निलिखारो का मेरे वोट किसको देते हम जिसे हमारे विचारम मेरे खते हैं तो कहां किसे आपके बुश्मना जो कटे हो रहे हैं सबस्ता के प्राफिए जो हब बोलो कौन दूश्मन आप नाम पकाए है और इस त सब्सक्राइब कर दोटे से डिस्टिक जैसा स्टेट ने संभाला जाता जब यह दलीतों के अंदोलन हुए थे उनके गाउं चलाए गए थे और उसी मायवती की आज यह कमीज पहन के खड़े खीच रहे है कि बैंजी बैंजी मेरा की बान दो तो उसको यह वक्षा बंदन का अगे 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 आज विचे बादे आज यह विश्वास के पूंजा इनके पहसलों को और देखें आपने गटबंदन दरम नहीं के बीच में आगे सारी पार्टी उखाड दिये हैं अब इचले चार साल में पूरा इंडिया जा इसम्टाफ जा इनको रखने इनके अब सब्सक्राइब नहीं चला रहे हैं अब यह बताएं जो अपने साथी बाग रहे हैं के दुसरों कहां से लेएंगे जो ते इक बार होगे आपादा मी बिली के बाग से जिंका टूटके इनको अपने साथी नहीं आपके पूरे कर्मों की वज़े से लेएंगे जो संक्टें तो बनेंगे जिए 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 जहां पर इबी कभी गटवंदन होते हैं कभी जो इस तरह की को एलेशन की गवर्मेंट होती है कही न कहीं थोड़ा वोट अगर कभी आता भी है तो हमें बीच में हमेशा बाचित से सुलज भी जाता है जो अगर आप सर्वे करवाले तो देश में प्रधान मंत्री के नाम पर लोग इसको पसंद करते हैं क्योंकि वोट पड़े हैं वो पैसे का जलावने में दिया है इतने क्रोरों रुप ही कठे कर लिए सारे एक सिकीनों एक सि समर्थान मंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट जो है इनलो ने में समर्थन इसे लिए दिया है वो खुद प्रधारमंतुनी बन जाती है। कि हर एक स्टेट में हमारा जो है राश्टिय सतरका जो पार्टी का दर्जा है वो न चीन जाए तो हर स्टेट में वो अलाइंस करके लग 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 दस बारा परसेंट वोट और अपनी पॉलिटिक्स जो है वो आखरी दोर में हैं अभी बहुत हो गई है उनकी मुझे नहीं ल स्टूट करें चाहें वो खुद कहें उनका मोटियों जो हो सकता है या यूपी की चीफ मिनिस्टर का बैस्ट लगता है या के अंदर सरकार में पादाइन नेत्र बादी के गेंस्ट आजी उनकी है तो आजी को आए फाट साफ परसेंट रहा है इसका प्राइश का प्रामिस जो फिर सकता है कि अधर सब्सक्रान करें बहुत अच्छी बात और सबस्ट से बनते हैं लेकिन यह सिर्फ सब्सक्राइब लाल अशका है यह सिदा सिदा दोखा है अगर उनिस्सो निन्यान वे छोड़ दे हम उसके पहले जितनी बार कोशिश की गई क्या वो सब्ता का लालच नहीं था कितनी बार तूटा आपका गड़बंदन देखें गड़बंदन हमेशा से बनते रहे हैं और हमेशा से कि हम यह नहीं कह सकते कि फ्यूचर में भी नहीं बनेगे यह एक पॉसिबिलिटी है हमेशा रही लेकिर आज के हालात के हिसाब से अधे कि हमें देश के लिए क्या चाहिए हमें वो नेता चाहिए जो देश और विदेश में हमारे जो देश है उसके नामूचा रखे यह लिए जो यहाँ की नफस समस्दा हो जो कि आप आद कर रहे हैं कितने दल एक साथ आए वहाँ पर नुक्सान हुआ बीज़पी को कि नुक्सान हुआ कि नुक्सान के लिए सत्ता के बाद भी किसी भी तरह का समझोता कर सकते हैं आपको बहुत समय बिला जी बाद बाद बूची ने महभु पामुपति आजमों का सवीर में सरकार अभनाई मैं पूस्ता रहती हैं क्योंकि वो मैजॉरिटी में थे और इसलिए हमने उनको स्पोर्ट किया ताकि वह पर एक अच्छी सरकार और अच्छी चल भी रही है कोई दिखर नहीं करनाटक में समर्थन करके क्या अगल्स कर दिया इंक करनाटक में क्या था इंका तमाशा इलेक्शन से पहले हमारा तमाशा आप ने आलत बात मत्मित ने एक बात के उपर कि जब वह सरकार में आए तो जितने भी अब उनके साथ सरकार मना आगे बैटे किसको जेल में डालेंगे इस तरह अपार इस अंदर बहुत है निदर कर दो कर देखा दो दो अब आप आप सुनो आप सुनो आप सुनो कि अखोड़ी इस और नहों पूंह पासपोर्ट करे पाकिस्तान गए वा पाकिस्तनों बेफ के मिटिamment कर का और फिर इनका है पाफ or डेस्ता प्रदानमंत्री रतो लाइए पाकिस्तान लाता है बगेर इंफरमेशन के लिका इनकी आटे पाकिस्तान पर सरकार dan मतरी बगैर बताए पर दानमंत्री यहां अगया ने आपकर ने के लिए करने के लिए न तर्फ की सब्सक्राइब सबसे बड़ी रिसोर्स पूल जो चीज होती है वो खिती होती है आप सारी बहुतिक चीजों के बिना रह सकते हैं आप हर एक चीज के बिना रह सकते हैं लेकिन खाने की बिना नहीं रह सकते हैं और खाना कौन होता है किसान होता है और इस किसान की मदद कोन करते हैं जो अगरी कलिटरिस-बेस्ट जो मज़्दूर है जो डिपेंड करते हैं गरक्लिकल Lights के ओपर के ऐसकestry हर मजदूर से को कहा जाता कर संपर प्राइज जो तक कर दो खृष के लिए लिए दो हजार पंदरा से लेकर आज तक अर्याना की गौपिजट की समद में खर्च किया है वो फ़की समद में नहीं है अगर मैं कह रहा हूँ आप सोरी फील कर ले ना अगर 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 दिखाने से क्या होता हूँ अनुमानित बजट है, इतना बजट कहां पर आया है उसकी कोई माइने नहीं रखते हैं, बहुत अची है लागों का रखी है, योजनाय सारी अची होती है, योजनाय तो गरीब ए योजनाय सारी अची होती है, इस कि इस को हूँ आने लागों कर दिखी है, बहुत क्शन की अची होती है। वो आपको किस तरह से नज़र आ रहे हैं यही एक बहुत बड़ी दुविधा की बात हो रुखिए कि जैसा बिहेव वहा स्टेज के ऊपर सोनिया गांधी जी का मायावती जी के परती था काफी पॉजिटिव आई थी और वह फोटो सेशन भी मुझे लगता है अगर उस फोट सत्ता बिल्कुल सामने हैं दूसरी प्रिष्तिति यह बनती है कि राष्टियस तर पर अगर बात करें मायावती जी का हर्याना में कोछी बहुत बड़ा इंटरस्ट नहीं है मोर्यू जो पांग्रेस का उनका हर्याना में कोशिश और सम्भाव नहीं कि यह पताइम के प्राइम से तोसमय बताएगर अपने साथ यह वी कुछिछ यह समय पताएगर अब भी सब बीजेपी नोग और सब्सक्राइब कर दो कि बात हुई क्या वह खुद आ रहे हैं जहां MP में को जूड़ता है मायवती जी वह कह रहे हैं कि आप हमारे साथ उनी कह रही है तो जाएंगे ना बुलाएंगे ने जाएंगे यह सिर्फ सब्सक्राइब और दिखा रहे हैं तिक पुरी मिजोर्टी आगे रोग नीचे चली गई है आब आगे देखोगे ना किसी सब्सक्राइब जिसका और इसमें अब नोगा ने उड़ा साथ को तो ने अंडर किया इन्हों ने अंडर किया नियुक्त अदर करेंगे जिसका और कॉंग्रेस और बस्पा का एक मंतरी है वहां सरकार हमने बनाई है इसी तरह आगे हमारा मध्यापरदेश सथीशगर राजस्थान में भी बाल मुकुण शर्मा जी सुनिए एक सवाल सरे सवाल लेनी जी सर की कोशिश जो है हाला कि राहूल कांदी कहते हैं कि प्रद अगर हम करनाता के एक्जामपल लें तो पीछे बैठी है ना प्रदान मंतर आपने जो मुक्य मंतरी बनाया करनाता में वह एच्टी कुमार स्वामी को बनाया जोगी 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 आप इतने बड़ी आंकर हैं आप चीजों को समझते हैं फिर मेरे सवाल अगरे मिलाया या उन्होंने गड़े मिलाया यह मारे संस्कृति का प्रिच्च है उसके बाद मैं यह आपको कहा जाता हूं हमें बता रहे हुँ ना स्टेट वाइस से एक तरफा करे रहे हुँ आनि इंडिने लोगी लेकिन कितनी बार कॉंग्रेस की खिलाफ बोलती रही है आपको भी दियान होगा मतवेने रहे है शरत वाद में पर दाल रहे है वो तो कौंग्रसी है सभी जो पार्थी ते नां के प्रिचे कौंग्रेस लिक्यावाओव करनी मैंच के निखले निकले आखरी कमेंच अवंतिका जी जो गठबंदन बनते हैं वह आई डिलोजी पर नहीं बन दूर दूरूर्ट है और जैसे मैडम कह रही दीन है कि आज ए निलारिया जी से मिले हुए मैंने आप सुन नहीं रहे हो अगर आप प्रदान मंत्री जी को पीजेपी को सबसे मजबूत बता है आप भी कोट कर सकते हैं हमें ऐसी कोई बाद नहीं है तो जो भी गटबंदन बनेगा उसको आप थड़ प्रण्ड कह सकते हैं अगर राहूल गांदी जी का बयान लेते कि मैं उसका सेता हूंगा मुझे ऐसी पॉसि बंदन जो है उसकी सीची क्या होती है बहुत शुक्रिया आप सभी मैमान हमारे साथ जुड़े इस चर्चा में लेकिन देखना होगा कि पीजेपी जिसको भानुमती का कुनवा कहती है क्या वाकई में वो जो है असली कुनवा साबित होता है क्या सभी एक जोट जो हो पाए और प्रधानमंत्री कौन बनता है इसको लेकर क्या सहमती बनती है इस पर भी नजरेब बनी रहेंगी फ्लाल दीजे जासत नमस्कार